Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा और अमरीका के दरमियान मौजूद बॉर्डर पर सफ़र की पाबंदियाँ मज़ीद एक माह जारी रहेंगी। Canadian air force choppers helicopters को सर्विस में दोबारा वापस ला रही है, जबकि फ़्लाइट सॉफ्टवेयर्स की तहकीकात पर तवज्जो मरकूज़ रखी गई है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में बतदरीज कमी आ रही है। कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद निन्यानवे हज़ार चार सौ सड़सठ हो गई। इमरान खान और जस्टिन ट्रूडो में टेलीफोनिक राब्ता, दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पुलिस से मुतालिक अहम एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। पुलिस अहलकार के लिए गला दबाने पर पाबंदी होगी। नए वायरस कोविड नाइन्टीन की आलमगीर वबा ने दो सौ तेरह ममालिक में चार लाख सैंतालीस हज़ार इंसानी जानें निगल ली। वायरस से अब तक बयासी लाख छियासठ हज़ार अफराद मुतासर हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि वज़ीर ख़जाना आठ जुलाई को मुआशी और इक़्तिसादी स्नैपशॉट पेश करेंगे। वफाकी बजट मार्च में तैयार किया गया था, जब पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैल चुका था। आठ जुलाई को हुकूमत की जानिब से कनाडा की मईशत का स्नैपशॉट पेश किया जाएगा। ताहम ये रिवायती मुआशी और इक़्तिसादी मालूमात नहीं होंगी, जिनमें आने वाले सालों की मनसूबाबंदी बताई जाती थी। ट्रूडो का कहना था कि इससे कनाडा का लोगों को एक तस्वीर मिलेगी कि अभी हमारी मईशत कहाँ है, कोरोना वायरस के हवाले से हमारा रद्द अमल दूसरे ममालिक के मुकाबले में कैसा रहा, इससे मवाजना किया जा सकता है और ये भी जान सकेंगे कि आने वाले महीनों तक हम क्या तवक्को कर सकते हैं।
So today, I can announce that in the House of Commons on July 8th, our government will be releasing an economic and fiscal snapshot. This will give Canadians a picture of where our economy is right now, how our response compares to that of other countries, and what we can expect for the months to come. Later today, Minister Morneau will formally announce in Parliament that we will be presenting this economic and fiscal snapshot.
उनका कहना था कि आने वाला स्नैपशॉट आइंदा हफ्तों और महीनों के बारे में हुकूमत की माली तवक्कुआत और कनाडा में कोरोना वायरस की सूरत हाल के हवाले से मालूमात फराहम करेगा। वाज़ेह है कि कनाडा की वफाकी हुकूमत को मार्च के आखिर में अपना 2020 का बजट पेश करना था, लेकिन कनाडा में कोरोना वायरस के फैलाव के सबब उसे मुलतवी कर दिया गया।
In a few weeks, we will gather all that together, along with a sense of where we are, comparisons to where we are compared to other countries, and uh, you know, some.
Uh, estimates on where we could be in the coming months. Uh, but this will not be an economic and fiscal update. It will be more of a snapshot or a portrait of where we are right now.
Canadian वज़ीर आज़म ने ट्वीट के ज़रिए आगाह किया है कि इनका पाकिस्तानी वज़ीर आज़म से फ़ोन पर राब्ता हुआ। उन्होंने लिखा कि जब से कोरोना की वबाई सूरत हाल शुरू हुई है, इनका वज़ीर आज़म इमरान खान से ये दूसरी बार राब्ता हुआ है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
Canadian वज़ीर आज़म ने ट्वीट के ज़रिए आगाह किया कि उनका पाकिस्तानी वज़ीर आज़म से फ़ोन पर राब्ता हुआ। उन्होंने लिखा कि जब से कोरोना की वबाई सूरत हाल शुरू हुई है, उनका वज़ीर आज़म इमरान खान से ये दूसरी बार राब्ता हुआ है। कोविड नाइन्टीन के ख़िलाफ़ उठाए इकदामात से मुतालिक तबादला ख़याल किया गया। उन्होंने लिखा कि कोरोना से शदीद मुतासर अफराद की हिमायत और इमदाद पर भी बातचीत की गई। Canadian हुकूमत की जानिब से टेलीफोनिक गुफ्तगू से मुतालिक एलामिया भी जारी किया गया, जिसके मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने वबाई मर्ज़ से लड़ने और अपने शहरियों की सेहत, हिफाजत और मुआशी बहबूद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी अपनी कौमी कोशिशों पर तबादला ख़याल किया। दोनों रहनुमाओं ने कोरोना के बायस पैदा शुदा बहरान के मरबूत आलमी रद्द अमल की अहमियत और ख़ास तौर पर वबाई अमराज से मुतासरा कमज़ोर ममालिक की ज़रूरियात के बारे में बात की। जस्टिन ट्रूडो ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल और जमैका के वज़ीर आज़म के साथ हाल ही में शुरू किए गए मुश्तरका इकदाम पर तबादला ख़याल किया ताकि वबाई बीमारी के बारे में आलमी रद्द अमल को तेज़ किया जा सके और तरक्की पजीर ममालिक के लिए अहम तरक्कियाती आनत तक रसाई को मुतहर्रिक किया जा सके। जस्टिन ट्रूडो और वज़ीर आज़म इमरान खान का कनाडा और पाकिस्तान के माबैन तआवुन को मज़ीद मुस्तहकम करने और दीगर अहम आलमी उमूर पर मिलकर काम जारी रखने पर इत्तफाक हुआ। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि Canadian हुकूमत मुकामी, सूबाई, इलाकाई और बैनुल अक़वामी शराकत दारों के साथ मिलकर काम कर रही है ताकि कनाडा और पूरी दुनिया में उसके सेहत, मुआशी, माशरती असरात को कम किया जा सके। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि मोहलिक वबा बैनुल अक़वामी सतह पर मुश्तरका कोशिशों की मुतकाज़ी है। पाकिस्तान समेत दीगर तरक्की पजीर ममालिक को दोहरे चैलेंज का सामना है, जिसमें वबा की रोकथाम और मईशत को संभालने जैसे चैलेंजेस का सामना है।
कनाडा और अमेरिका की सरहदें 21 जुलाई तक बंद रहेंगी, जबकि हुकूमत की जानिब से लोगों को शदीद ज़रूरी हालात में इनके अहल खाना से मिलने की इजाज़त होगी। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा और अमेरिका के दरमियान मौजूद बॉर्डर पर सफ़र की पाबंदियाँ मज़ीद एक माह जारी रहेंगी। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के हुक्काम ने इस मामले पर बाहमी मुशावरत के बाद पाबंदियाँ जारी रखने पर इत्तफाक किया है। ट्रूडो ने कहा कि बिजनेसमैन कम्युनिटी की जानिब से काफ़ी दबाव है, लेकिन दोनों ममालिक के बाहमी मुफादात ज़्यादा अहम हैं। कनाडा और अमरीका की सरहदें इक्कीस जुलाई तक बंद रहेंगी, जबकि हुकूमत की जानिब से लोगों को शदीद ज़रूरी हालात में उनके अहल खाना से मिलने की इजाज़त होगी और कमर्शियल ट्रैफिक और ज़रूरी काम करने वाले अफराद को सरहद पार करने की इजाज़त होगी। Canadian वज़ीर आज़म का कहना था कि ये फ़ैसला दोनों ममालिक के शहरियों को महफूज रखने के लिए किया गया है। इस डील के तहत जो भी कनाडा आएगा उसे चौदह रोज़ तक सेल्फ क्वारंटीन में रहना होगा।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार दो सौ तेरह तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में बतदरीज कमी आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद निन्यानवे हज़ार चार सौ सड़सठ हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार दो सौ तेरह तक जा पहुँची है। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया है कि कोरोना वबा के दौरान जो लोग बेरोज़गार हुए हैं उनको इमदादी प्रोग्राम के तहत पाँच सौ डॉलर फ़ी हफ्ता मिलेंगे। इस प्रोग्राम में इमदादी पैकेज ज़्यादा से ज़्यादा सोलह हफ्ते के लिए होगा। इस मकसद के लिए साठ बिलियन डॉलर का बजट रखा गया है। क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे मुतासिर हुआ है, ताहम वहाँ कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चौवन हज़ार एक सौ छियालीस हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार दो सौ उनहत्तर तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से बत्तीस हज़ार पाँच सौ चौवन अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार पाँच सौ अड़तीस है। अल्बर्टा में सात हज़ार चार सौ बयासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ इक्यावन अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में सत्ताईस सौ छप्पन अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ अड़सठ है।
Canadian air force choppers helicopters को सर्विस में दोबारा वापस ला रही है, जबकि फ़्लाइट सॉफ्टवेयर्स की तहकीकात पर तवज्जो मरकूज़ रखी गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
Canadian air force choppers helicopters को सर्विस में दोबारा वापस ला रही है, जबकि फ़्लाइट सॉफ्टवेयर्स की तहकीकात पर तवज्जो मरकूज़ रखी गई है। डायरेक्टर फ्लाइट सेफ्टी ने चंद हफ्तों कबल पेश आने वाले वाक़े को अफसोसनाक करार दिया। एक लो फ्लाई पास्ट के बाद अपने कंप्यूटर सिस्टम के जरिए हेलीकॉप्टर नीम खुदकार निज़ाम के तहत उड़ रहा था, जबकि सॉफ्टवेयर में बताया कि ये आगे नहीं बढ़ रहा। कंप्यूटर ने हेलीकॉप्टर का रुख नीचे की जानिब करके उसकी रफ्तार को तेज़ कर दिया। तफ्तीशकारों का कहना था कि पायलट ने हेलीकॉप्टर को ओवर राइड करने की कोशिश की ताकि डूबने से बचा जा सके। ये मालूमात हेलीकॉप्टर के फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर के जरिए हासिल की गई हैं, जबकि एयरफोर्स ने हेलीकॉप्टर को क्लियर करार दे दिया ताकि सर्विस को दोबारा शुरू किया जाए। एयरफोर्स का कहना है कि अमले की ट्रेनिंग के प्रोग्राम में भी तौसी की जाएगी।
अमरीका में सियाह फाम शहरियों के साथ पुलिस के इम्तियाजी सलूक के मुसलसल वाक़यात के बाद ट्रंप ने कानून नाफिज करने वालों के मुतालिक एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पुलिस से मुतालिक अहम एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। पुलिस अहलकार के लिए गला दबाने पर पाबंदी होगी। तफसीलात के मुताबिक अमरीका में सियाह फाम शहरियों के साथ पुलिस के इम्तियाजी सलूक के मुसलसल वाक़यात के बाद ट्रंप ने कानून नाफिज करने वालों से मुतालिक एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। सदर ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पुलिस अहलकार के लिए गला दबाने पर पाबंदी होगी, सिवाय उसके कि अफसर की जान को ख़तरा हो।
उन्होंने कहा कि पुलिस महकमों को बदनाम करने और उन्हें तहलील करने की कोशिशों की सख्ती से मुखालफत करता हूँ। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप के दस्तखत शुदा हुक्मनामे में ताकत के बेहतरीन तरीकों के इस्तेमाल पर जोर दिया गया है। हुक्मनामे में कहा गया है कि पुलिस महकमों में ज़हनी सेहत और दीगर उमूर के लिए माहिरीन तैनात किए जाएँ और आला पुलिसिंग के मयार को बरकरार रखा जाए। हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों में एहतसाब को फ़रोग़ दिया जाए और पुलिस अफसरान को तामीरी कम्यूनिटी सर्विस की तरबियत दी जाए। कवानीन में इस्लाहात के हुक्मनामे पर दस्तखत के बाद सदर ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कानून के बगैर इंतशार और सिक्योरिटी के बगैर तबाही मच सकती है। महकमा इंसाफ पुलिस के महकमों को ग्रांट फराहम करेगा। सदर ट्रंप ने अमरीकी पुलिस की भरपूर हिमायत करते हुए कहा, पुलिस सर्विस का मुल्क में आला तरीन पेशा वराना मयार है। तमाम अमरीकियों के लिए अमन, वक़ार और मसावत को यकीनी बनाने के लिए हम मुत्तहिद हैं। ट्रंप ने बताया कि उन्होंने सफ़ेद फामों के हाथों हलाक अहमद आबेरी के अहल खाना से मुलाकात की है। नफ़रत और तासुब का निशाना बनने वाले दीगर अफराद के ख़ानदानों से भी मुलाकात की। तमाम अमरीकी उन तमाम ख़ानदानों के साथ गम में बराबर के शरीक हैं। आपके प्यारों की जान रायगा नहीं जाएगी। दरी असना अमरीका में कानून नाफिज करने वालों की तंजीम एफ ओ पी ने ट्रंप के हुक्मनामे पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि इस हुक्मनामे की मौजूदा दौर में बहुत ज़रूरत थी। हुक्मनामे से अवाम और अफसरान महफूज होंगे।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
नए वायरस कोविड 19 की आलमगीर वबा ने 213 ममालिक में चार लाख सैंतालीस हज़ार इंसानी जानें निगल लीं। वायरस से अब तक बयासी लाख छियासठ हज़ार अफराद मुतासर हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि उससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं उसके केसेस और अमवात ना होने के बराबर हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख उन्नीस हज़ार एक सौ बत्तीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बाईस लाख आठ हज़ार चार सौ हो चुकी है। भारत में भी कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और वो इस फहरिस्त में चौथे नंबर पर आ गया है। भारत में कोरोना वायरस से ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्कीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद तीन लाख चौवन हज़ार एक सौ इकसठ हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार आठ सौ बयालीस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख इक्यासी हज़ार दो सौ अट्ठानवे हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात एक हज़ार बावन रिपोर्ट हुई, जबकि उसके मरीजों की तादाद एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV।
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।